चीची नू लहू लवा शहीदियां पाउंच महर बादल परवार दी नुहू आते साबका केंदरी मंत्री हरसिमर्त का और बादल दाहे ब्यान जरा गौर्णाड सुनो सरकार उससे किसानों का बहुत बड़ा नुकसान होगा और पंजाब हर्याना में MSP खतम हो जाएगा मंडी करंधाचा खतम हो जाएगा यह ओडिनेंस तो लेके आएं मोदी साब इनमें क्या है इनमें एक तो लिखा है कि किसान को आज से बाद अजादी देश भर में है कि उसक अजाद असली दरीके में किया गया है कि अपनी फसल किसान जहां मर्जी उसको अच्छा दाम बहतर दाम मिलता वहां वो बेचे दूसरी बात यह कहीं गई है कि जो आज तक मंडियां सिर्फ सरकारों के कबजे में होती थे आप कोई भी लाइसंस सरकार से लेके मंडी लगा स सकता है अब लाइसंस किसको देना है किसको नहीं देना यह तो अभी भी सरकारों का फैसला है लेकिन जो लाइसंस के लिए अपलाए करे कोई भी अपलाए कर सकता है उनको लाइसंस भी दिया लाइसंस दिया जा सकता है और वो अपनी मंडी लगा सकता है और तीसरी बात यह कि लाइसंस भी कोई भी ले सकता है मंडी भी कोई लगा सकता है ये ब्रहाम जो फ्यलाया जारा है कि ये सारी चीजें जु केंदर की सरकार ने मोडी सरकार ने ये बिलकुल किसान के विरोधी है और ये फ्यलाने वाले देश भर में सबसे ज़्यादा कॉंगरेस पाटी कर रही है और उनकी B-team जो आम आदमी पाटी कर रही है जो कभी किसानों को बढ़का रही है कभी किसी को बढ़का रही है मोदी सहब दे खेती कनूना दे सुहले गारही हरसिमर्त का और बादल उन आपनी स्यासी सहूरत मताबक बेशक पल्टी मार गए होन पर मुहों निकले हैं बोल आज जवाब मंग रहे हैं आज विबा हरसिमर्त का और बादल जिना कनूना नू काले कनून मान रही है उस बारे बादल प्रवार्दा पहला स्टेंड की सी सुनो सोचो ते समझो आप उनकी बात पहले करिए क्योंके आज देश भर में जो ये किसानों को भड़काने की बात की जा रही है ये भ्रम पैदा किया जा रहा है कि मोदी साब ने तीन ओर्डिनन्स जो लेके आए हैं मोदी सरकार उससे किसानों का बहुत बड़ा नुकसान होगा और पंजाब हर्याना में MSP खतम हो जाएगा मंडी करंधाचा खतम हो जाएगा ये ओर्डिनन्स जो लेके आएं मोदी साब इनमें क्या है इनमें एक तो लिखा है कि किसान को आज से बाद अज़ादी देश भर में है कि उसको जबरदस्ती मंडी के राही नहीं वो अपनी फसल देश के किसी कुने में बेच सकता है प्राइवेट को बेच सकता है सरकारी को बेच सकता है इनम के राही इलेक्ट्रोनिकली भी बेच सकता है पूरी अज़ादी उसको अज़ाद असली तरीके में किया गया है कि अपनी फसल किसान जहां मर्जी उसको अच्छा दाम बह उसको नहीं देना ये तो अभी भी की सरकारों का फैसला है नेकिन के लिए अपलाई करों कोई भी अपलाई करसकता है उनको वह vic और तीसरी इन की उसने कोई हैं मंढी कोई नगा सकता है और किसान मर्जी बेच सकता है ये ब्राम जो फिलाया जा रहा है कि ये सारी चीजें जो किंदर की सरकार ने मोधी सरकार ने ये बिलकुल किसान के विरोधी हैं और ये फिलाने वाले देश भर में सबसे ज्यादा कॉंग्रेस पार्टी कर रही है और उनकी बी टीम जो आम आदमी आज वरोध दा चंडा चुकी फिर दे हन जरा इस बदली सोच नू समझो ते स्यासे गर्जां लई बदल दे स्टैंड नू विचारो आज बीजेपी नू पाणी पीपी के पांड रहे हन हुन बीबा हरसिमर्द का और बादल दे ताजा ब्याना ते नजर मारो ओ कह रहे हन क आज पंजाब दी पाजपा इस गलों नखेदी की थी कियो किसानी अंदूलन नू बदनाम करंदा यतन कर रही है अधे आख रही है किसान आपणिया वाजब मंगा परदान मंत्री सामने राक्के उन्हान नू हलकर वाण दी था राजनिती कर रहे हन एलजाम उन्हाने पंज सरजीत कुमार ज्यानी ने किसानी संगर्श अधे इस दे नाल जुड़े लोकां बारे बेहद इतराज जोग टिपनिया कीती हैं उन्हान दा कहन है केंदर सरकार सुबाई पाजपा जोनर दी किसाना नू बदनाम कर नवास्ते दुरवर्तों कर रही है अधे बेहद शांती पूरण तरीके नाल आपनिया मंगाली से अंगर्श कार रहे किसाना नू गुंडे दस्या जा रहा है बीबा बादल ने सवाल कीता है के ज्यानी परदान मंत्री नो मिलन क्यों गैसान जदो उन्हान ने खेती कनून रादकर्ण वास्ते एक भी शब्द मुहों नहीं कड़ बीबा बादल ने एहे भी सपष्ट कीता के अकाली दल पाजबा नाल कोई भी सांज नहीं पावेगा और सिमत कौर बादल ने कहा के केंदर सरकार किसाना तूं आपना प्रोसागवा चुकी है अदे परदान मंत्री न रिंदर मोधी नो मुझारा कारी किसाना नाल सिदी गा बाद करनी चाहिदी है खैरत उसी न दे पहला ब्यान भी सुने अदे बाद विच उन बदली विचारता रावी सुन रही ओधर अकाली दल मुखी सुखबीर सिंग बादल दे ब्यान भी सुनो उनन दा कहना केंदर दे शारियां ते किसान अंदोलन नू कैप्टन ताला रहे पाब नाल ही सुबा सरकार नू भी विलेटया जा रहा है असल विच अगामी नगर निगम चोणा नू लैके अकाली दल काफी सरगर्म हो चुका है अकाली वरकराणू हला शेरी देन लईश रोमनी अकाली दल दे परदान सुखबीर सिंग बादल जलाला बाद पहुंचे हो इस दौरान उन्हाने अकाली दल दे संभावी उमीदवार नू नगर काउंसल चोणाज दाटके चोन लड़ली प्रेर्या तनाल ही किसानी अंदोलन ते सुबा सरकार नू मी चोबाला आ गये दी कदे ओ डटके वजाहत कर दे रहेने खुल के उस दे हाक विच बोल दे रहेने सुखबीर बादल होन प्रकास सिंग बादल होन जा बीबा हरसी मर्त का और बादल जिन अदा ब्यान तोसी उपर सुने है कि किस तरह ओ खेती करूना दे सोले गा रहे हन पर जदों पंजाब ने खूब वेखे हन फरक बस ए है कि नदी पूल हुन इस पदर तक खुल चुकी है कि जनता हुन खुल के केरन लगी है चीचिया नू लहुवालियां शहीदियां कबूल नहीं हरसी मरत बादल जीदा बियान आया है कि मोदी गावर्मेंट जेड़ी है उसने ओ एंटी सिक है एंटी गावर्मेंट है मैं समझ दा कि तुसी जदो आपने होटल लेने सी ना को लों जदो तुसी अपनी वजीरी लेनी सी ना को लों जदो किसानी बिल पास होने सी तुसी दसकत कीते हो ना बिला दयोते उसमेले गला क्यों नहीं याद आईया कि एंटी सिकते एंटी किसाने अज तुसी गल क्यों कह रहे हो और वड़ी गल्की है कि तुसी इस सारा कुछ स्थीफिय करके सब कुछ कर रहे तो बद किसान तो अनू एकसेप्टनी कर रहे किसान तो अनू पिंडा जेड़े तुसी अपड़ी कॉंसीच बठिंडे जेड़ी इतवार नू मीटगा रखियां सी पहले पिंड़ी काले चंडे दिखाए गए तुसी सारिया मीटगा कैंसल कीतिया ने मैं समझदावा कि तो अड़े हाथी दे दांद खान दे कुछ होलने और मैं समझदावा कि तुसी अपने मफाद वास्ते हमेशा कौम नो गहने पाया है और आज भी जो तुसी बोल दे पाये हो क्योंकि तो अड़ी प्लिटिकल ग्राउंड काली दल्दी खतम होगी लोकी ना थे गुरु ग्रंसाइब दे स्वाल पुच्छन आए तिरसो ठाई तुसी डंगा मारिया जे डेरे नो माफी दिती लोका ने तो अड़ा विरोध कीता आज किसान अड़ा तो रोकीता है कि किसान भी तो अड़ा विरोध कर रहे ने इस विल ले तुसी बुखला चुक्के हो डैस्परेट हो ऐसी आँसी अगला बोल दे पाये को किसे तरीके पंथक वोट और किसानी वोट साड़े को लाजवे पर लोकी तो अड़ा चेरा पचा जेकर तो आनुसाड़ा एही अप्राला चंगा लगा है ता इसनों लाइक करो शेर करो अधे साड़े यूटूब चैनल नों सब्सक्राइब करो